बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा केजी1 में हिन्दी और हमारा पाठ होगा चित्र को पहचान कर और उनके नाम लिखें। ठीक है, इसके पहले बच्चों हम लोग इसके कुछ छोटी सी कहानी थी उसे हम लोग पढ़ चुके हैं। कहानी का नाम था नटखट गणपत। ठीक है, आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे इनके प्रश्न उत्तर, इसे हम लोग कंप्लीट करेंगे। ठीक है, चलिए देखते हैं। ये देखिए दिया हुआ है चित्र पहचान कर नाम लिखिए। ये चित्र को आप देख रहे हैं ना बच्चों, इसे आपको पहचानना है और इस डब्बे में इनके नाम को लिखना है। ठीक है, चलिए सबसे पहले आप इस चित्र को देखिए और बताइए यह क्या चीज़ का चित्र है। बताइए, मैं आपको बताई हूँ ना कि जहाँ पानी भरते हैं उस जगह को हम क्या कहते हैं। वेरी गुड, क्या कहते हैं? पनघट। तो यहाँ लिखेंगे प न घ ट, ये क्या है? पनघट। ठीक है, आइए सेकंड नंबर चित्र को देखते हैं। क्या चीज का चित्र है बच्चों? इसे आप सभी जानते हैं। क्या है? पेड़। पेड़ तो है ही, लेकिन क्या चीज का पेड़ है, क्या चीज का वृक्ष है, ये बताइए। वेरी गुड, क्या चीज का है? बरगद, है ना। तो यहाँ लिखेंगे बरगद, ब र ग द, ये बरगद का वृक्ष है। ठीक है, आइए आगे देखते हैं। ये क्या है बच्चों? यहाँ आप सभी लोग जाते हैं छुट्टियों में, यहाँ आप क्या करने जाते हैं? एंजॉय करने जाते हैं। ठीक है, ये क्या है? पार्क। पार्क तो है ही, लेकिन इसे हिंदी में क्या बोलते हैं? ये है उपवन। ठीक है, ये देखिए यहाँ लिखेंगे उ प व ना, ये क्या है? उपवन। ठीक है, ये देखिए ये क्या है बच्चों? इसे तो आप सभी जानते हैं, जानते हैं ना। और इसे आप जब स्कूल जाते हैं तो आप इसे लेकर के भी जाते हैं अपने साथ। क्या है? वेरी गुड, क्या है? थर्मस। ठीक है, तो यहाँ लिखेंगे थ र म स, क्या हो गया? थर्मस। अरे वाह, आप तो सभी जानते हैं। चलिए अब आप इसे फटाफट कंप्लीट कीजिए। आज के लिए बस इतना ही।